Welcome to YouTube channel GK GS with Manish sir. मेरे प्यारे दोस्तों, आज मैं आपको साइंस के महत्वपूर्ण 25 प्रश्न करवाऊंगा जो आपके एमटीएस एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होंगे। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, पहला प्रश्न है, आधुनिक आनुवंशिकी का जनक किसे माना जाता है? आधुनिक अनुवांशिकी का जनक किसे माना जाता है? तो ग्रेगरी जॉन मेंडल को माना जाता है। दोस्तों, इसका आंसर हो जाएगा बी, ग्रेगर जॉन मेंडल को आधुनिक अनुवांशिकी का जनक माना जाता है। देखो दोस्तों, जीवों के ऐसे लक्षण जो पीढ़ी दर पीढ़ी स्थानांतरित होती रहती है उसे अनुवांशिकी लक्षण कहते हैं। इस अनुवांशिकी लक्षण को पैतृक गुण के नाम से भी जानते हैं। और सर्वप्रथम 1905 में अनुवांशिकी को परिभाषित शब्द के रूप में बटसन ने प्रयोग किया था। दोस्तों 1905 में कब? तो 1905 में अनुवांशिकी को परिभाषित शब्द के रूप में वाटसन ने इसका प्रयोग किया था। और आधुनिक अनुवांशिकी का जनक किसे माना जाता है? तो ग्रेगर जॉन मेंडल को माना जाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ एक जीन का निर्माण करता है? निम्नलिखित में कौन सा पदार्थ एक जीन का निर्माण करता है? तो याद रखना पॉलीन्यूक्लियोटाइड्स। कौन? तो पॉलीन्यूक्लियोटाइड्स जो पदार्थ है वो एक जीन का निर्माण करता है। और एक जीन एक एंजाइम का सिद्धांत किसने दिया था? एक जीन एक एंजाइम का सिद्धांत दिया था बेल्डम और टैटम ने दिया था। अगला प्रश्न है, एक वर्णंध पुरुष एक सामान्य महिला से विवाह करता है। एक जो वर्णंधता पुरुष है वो एक सामान्य महिला से विवाह करता है तो वर्णंधता के लक्षण उत्पन्न होंगे उसके पुत्रियों के पुत्रों में। देखो, एक वर्णंध पुरुष एक सामान्य महिला से विवाह करता है तो वर्णंधता के लक्षण जो उत्पन्न होंगे वो पुत्रियों के पुत्र में उत्पन्न होंगे। इसका आंसर हो जाएगा डी। अब देखो वर्णंधता क्या है? तो वर्णंधता एक लिंग संबंधी अप्रभावी विकार है जो आंखों के लाल या हरे रंग के शंकु के दोष के कारण होता है। अर्थात लाल और हरे रंग में अंतर नहीं समझ सकते हैं, जिसको यह बीमारी हो जाती है वर्णंधता। दोस्तों अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, उत्परिवर्तन का सिद्धांत किसके द्वारा प्रस्तावित किया गया था? तो उत्परिवर्तन का सिद्धांत जो दिया गया था वो हुगो डी ब्रिज के द्वारा दिया गया था। यह हो जाएगा सी दोस्तों इसका आंसर कि उत्परिवर्तन का सिद्धांत किसने दिया था? तो हुगो डी ब्रिज ने दिया था। आप बताओ कमेंट बॉक्स में कि आधुनिक अनुवांशिकी के जनक किसे कहे गए हैं? इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कंपोजिट कुल का पौधा है? तो सूर्यमुखी जो है, सूरजमुखी, ये कंपोजिट कुल का पौधा है। कौन है कंपोजिट कुल का पौधा? तो क्या बोलोगे? सूरजमुखी जो है ये कंपोजिट कुल का पौधा है। अगला प्रश्न है, जीव कोशिकाओं में अनुवांशिक लक्षण के नियंत्रण में निम्नलिखित में से कौन सा उत्तरदायी होता है?
जीव कोशिकाओं में अनुवांशिक लक्षण के नियंत्रण में कौन उत्तरदायी होता है? तो हार्मोन होता है उत्तरदायी। इसका आंसर हो जाएगा बी। कौन उत्तरदायी होता है? हार्मोन। अगला प्रश्न है, अविकसित बच्चे को जन्म देने वाली प्रणाली प्राणी जो है वो कौन है? तो कंगारू। दोस्तों कंगारू जो है ये अविकसित बच्चे को जन्म देती है और जब तक इसका बच्चा विकसित नहीं होता है तब तक जो कंगारू उसकी माँ होती है वो अपने बच्चे को मंसूपियल की थैली में रखती है। तो दोस्तों अविकसित बच्चे को जन्म देने वाली प्राणी कौन सी है? तो कंगारू है। अगला प्रश्न है, मनुष्य के लिंग का निर्धारण जो है वो निर्भर होता है किस पर? मनुष्य के लिंग का निर्धारण निर्भर करता है किस पर? तो पिता के क्रोमोसोम पर या पुरुषों के क्रोमोसोम पर। इसका आंसर हो जाएगा ए मेरे प्यारे लाल एवं लालियो। दोस्तों अगला प्रश्न है, हीमोफीलिया एक अनुवांशिक विकार है जो उत्पन्न करता है क्या? हीमोफीलिया एक अनुवांशिक विकार है जो क्या उत्पन्न करता है? तो रक्त का स्कंदन न होना उत्पन्न करता है। अर्थात इस रोग से जो ग्रसित व्यक्ति होंगी उनको चोट लगने पर रक्त का निकलना जो होगा वो बंद नहीं होगा। यही है हीमोफीलिया रोग दोस्तों। तो हीमो, हीमोफीलिया एक अनुवांशिक विकार है जो उत्पन्न करता है क्या? तो रक्त का स्कंदन न होना। यदि कोई मानवीय रोग विश्व में बृहद क्षेत्र में फैलता है, यदि कोई मानवीय रोग विश्व के बृहद क्षेत्र में फैलता है तो उसे क्या कहते हैं? यदि कोई मानवीय रोग है जो विश्व के बृहद क्षेत्र में फैल जाता है उसे क्या बोलते हैं मेरे प्यारे लाल एवं लालियो? तो उसे बोलते हैं एपिडेमिक बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एपिडेमिक। क्या बोलते हैं दोस्तों? एपिडेमिक बोलते हैं। अगला प्रश्न है, एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक रोग को संचारित करने वाले जीवों को क्या कहते हैं? तो वेक्टर कहते हैं। एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक रोग को संचारित करने वाले जीवों को क्या कहते हैं? तो वेक्टर कहते हैं मेरे प्यारे लाल एवं लालियो। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सा विषाणु जनित रोग नहीं है? अर्थात वायरस से होने वाला रोग निम्नलिखित में कौन सा नहीं है? तो हैजा दोस्तों ये बैक्टीरिया से होता है, न कि वायरस से। छोटी माता, पोलियो और चेचक ये विषाणु जनित रोग है और हैजा जो है ये जीवाणु जनित रोग है। विषाणु जनित रोग, रोग और कारक विषाणु। छोटी माता जो होता है वो वेरिसेला वायरस से होता है। खसरा के लिए कौन सी वायरस है? तो मोरबिली वायरस है। रेबीज के लिए रेबीज वायरस और पोलियो के लिए पोलियो वायरस। तो छोटी माता के लिए कौन सा दोस्तों? वेरिसेला वायरस, याद रखना। और खसरा के लिए कौन सी वायरस दोस्तों? तो मोरबिली वायरस। चेचक के लिए वेरियोला वायरस। देखो चेचक के लिए वेरियोला वायरस और छोटी माता के लिए वेरिसेला वायरस, कंफ्यूज मत होना। अगर छोटी माता पूछे तो वेरिसेला और अगर चेचक पूछे तो वेरियोला वायरस। जननांग हर्पिस के लिए हर्पिस वायरस, हेपेटाइटिस के लिए हेपेटाइटिस वायरस, इन्फ्लुएंजा के लिए दोस्तों कौन सा वायरस हो जाएगा? तो मिक्सो वायरस इन्फ्लुएंजाई। दोस्तों इन्फ्लुएंजा के लिए मिक्सो वायरस भी याद रखते हो तो काफी आपका ये है। गलसुआ दोस्तों, गलसुआ जो होता है ये मम्स वायरस से होता है। गलसुआ को मम्स रोग के नाम से भी जानते हैं।
अगला प्रश्न है, ट्यूबरकुलोसिस के विरुद्ध मुख्यतः किस वैक्सीन का प्रयोग किया जाता है? तो बीसीजी का प्रयोग किया जाता है। ट्यूबरकुलोसिस के विरुद्ध मुख्यतः किस वैक्सीन का प्रयोग किया जाता है? तो कौन सा वैक्सीन दोस्तों? बीसीजी का वैक्सीन का प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है, श्वेत प्लेग को सामान्यतः किस नाम से जानते हैं? श्वेत प्लेग को सामान्यतः क्षय रोग के नाम से जानते हैं। किस रोग के नाम जानते हैं? तो क्षय रोग के नाम से श्वेत प्लेग को जानते हैं। दोस्तों अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सा एक विकल्प द्वारा एचआईवी एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में प्रसारित नहीं होती है? एचआईवी दोस्तों एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में प्रसारित नहीं होती है किस विकल्प के द्वारा? तो ऑप्शन आपका मच्छर का काटना, यौन शोषण, एक सुई का बहुप्रयोग करके और स्तनपान करके। तो इसका आंसर हो जाएगा ए, मच्छर के काटने से एचआईवी एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में प्रसारित नहीं होती है। पोलियो के टीके की खोज किसने की थी? तो जॉन्स ई साल्क ने पोलियो के टीके की खोज की थी। किसने किया था पोलियो के टीके का खोज? तो जॉन्स ई साल्क ने पोलियो के टीके का खोज किया था। अगला प्रश्न है, हेपेटाइटिस बी निम्नलिखित में से किसके कारण से होने वाला संक्रमण रोग है जो यकृत को प्रभावित करता है? तो यहाँ से आपने एक प्रश्न सीखा कि हेपेटाइटिस बी जो है ये यकृत को प्रभावित करता है और यह किस कारण से होता है? वायरस कारण से होता है या फंगी से होता है या बैक्टीरिया से होता है या प्रोटोजोआ से होता है? तो याद रखना हेपेटाइटिस बी जो होता है ये वायरस से होने वाला रोग है। मेरे प्यारे लाल एवं लाली हो, देखो अगला प्रश्न है, मेनिंजाइटिस रोग किसको प्रभावित करता है? मेनिंजाइटिस रोग किसको प्रभावित करता है? तो ये मस्तिष्क को प्रभावित करता है। मस्तिष्क के लिए अल्जाइमर रोग भी है, मस्तिष्क को अल्जाइमर रोग ही प्रभावित करता है मस्तिष्क को, और मेनिंजाइटिस रोग भी मस्तिष्क को ही प्रभावित करता है। मस्तिष्क की जांच के लिए होता है दोस्तों ईईजी और हृदय की जांच के लिए होता है ईसीजी। मेरे प्यारे लाल एवं लालियो, ईसीजी का फुल फॉर्म होता है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम। आप ईईजी का फुल फॉर्म बता दो दोस्तों कमेंट बॉक्स में कि ईईजी का फुल फॉर्म क्या होता है। अगला प्रश्न है, मधुमेह के उपचार हेतु प्रयुक्त इंसुलिन हार्मोन का आविष्कार किसके द्वारा किया गया था? मधुमेह के उपचार हेतु प्रयुक्त इंसुलिन हार्मोन का आविष्कार किसके द्वारा किया गया था? तो बैटिंग के द्वारा किया गया था, एफजी बैटिंग के द्वारा किया गया था। इसका आंसर हो जाएगा ए। एथलीट फूड नामक बीमारी किससे उत्पन्न होती है? एथलीट फूड नामक बीमारी जो होती है ये कवक से उत्पन्न होती है। किससे उत्पन्न होती है? कवक से, मेरे प्यारे लाल एवं लालियों। अगला प्रश्न है, ल्यूकेमिया एक प्रकार का कैंसर है जिसके असाधारण वृद्धि जो होती है वो किस कारण से होती है? ल्यूकेमिया क्या है? तो यह एक प्रकार का कैंसर है और जिसकी असाधारण वृद्धि जो होती है वो किस कारण से होती है? तो याद रखना श्वेत रक्त कणिकाओं की संख्या में वृद्धि से होती है। किससे होती है? श्वेत रक्त कणिकाओं की संख्या से वृद्धि से होती है। तो दोस्तों मैंने आपको पिछले वाले हमारे साइंस के 25 महत्वपूर्ण सेशन में बताया था कि श्वेत रक्त कणिकाओं का जो जीवन काल होता है वो कितने दिनों का होता है। तो ये आप बता दो कमेंट बॉक्स में मेरे प्यारे लाल एवं लालियों।
अगला प्रश्न है, चेचक होने का कारण क्या है? अभी मैंने तुरंत आपको बताया है कि चेचक होने का कारण क्या है। चेचक होने का कारण दोस्तों क्या है? तो वेरिओला वायरस है। वेरिओला वायरस से होता है चेचक दोस्तों। तो वेरिसेला वायरस से क्या होता है ये बता दो आप कमेंट बॉक्स में, क्योंकि मैंने तुरंत बताया है आपको। अगला प्रश्न है, डेंगू बुखार किस रोग वाहक द्वारा संचरित होती है? डेंगू बुखार या पित्त ज्वर किस रोगवाहक के द्वारा संचरित होती है? तो इसका दोस्तों आंसर याद रखना आप, एंडीज मच्छर के द्वारा, एंडीज एजिप्ट मच्छर के द्वारा डेंगू बुखार या पित्त ज्वर जो दोस्तों होती है ये संचरित होती है, ये फैलती है। देखो, कुष्ठ रोग को किस अन्य नाम से जानते हैं? कुष्ठ रोगों को किस अन्य नाम से जानते हैं? तो याद रखना हॉजकिन रोग के नाम से जानते हैं। इसका आंसर हो जाएगा डी, कि कुष्ठ रोग को किस नाम से जानते हैं? तो हॉजकिन रोग के नाम से जानते हैं। अगला प्रश्न है, जापानी एनसेफ्लाइटिस का कारण हो, कारक होता है क्या? जापानी एनसेफ्लाइटिस रोग जो होता है यह किस कारण से होता है? जीवाणु के कारण होता है, प्रोटोजोआ के कारण होता है, विषाणु के कारण होता है या फफूंद के कारण होता है दोस्तों? तो याद रखना ये होता है विषाणु के कारण। किस कारण से होता है? विषाणु के कारण होता है दोस्तों। तो दोस्तों देखो, जीवाणु अर्थात बैक्टीरिया, तो मैंने आपको विषाणु जनित रोग तो बताया ही था, अब जानेंगे जीवाणु जनित रोग। जीवाणु से कारण का हैजा होता है, डिप्थीरिया होता है, क्षय रोग होता है, टिटनेस होता है दोस्तों, टाइफाइड होता है, प्लेग होता है, काली खांसी होती है, निमोनिया और सिफिलिस, ये सब जीवाणु जनित रोग है। पूछा गया कई बार एग्जाम में कि निम्नलिखित में कौन जीवाणु जनित रोग नहीं है या कौन विषाणु जनित रोग नहीं है। तो जीवाणु जनित रोग मैंने बताया आपको, हैजा है, डिप्थीरिया है, क्षय रोग है, टिटनेस है, टाइफाइड है, प्लेग है, काली खांसी है, निमोनिया है और सिफिलिस है। अच्छा, विषाणु की खोज की गई थी इवानोव्स्की के द्वारा अठारह सौ बिरानवे में। तो आप बता दो कि जीवाणु की खोज किसके द्वारा की गई थी, ये दोस्तों आपको बताना है कमेंट बॉक्स में। तो ये था हमारा साइंस का महत्वपूर्ण 25 प्रश्न। जानकारी कैसी लगी ये आप अवश्य फीडबैक में दोस्तों बताना कमेंट बॉक्स में, और अच्छी लगी तो चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। Thank you so much मेरे प्यारे लाल एवं लालियों।